हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने प्यारे YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन दिनों हम लोग कर रहे हैं क्लास टेंथ में मैथ का चैप्टर नंबर फोर द्विघात समीकरण। इंग्लिश में इसको हम लोग प्यार से बोलते हैं Quadratic Equation। तो इसके लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने एक्सरसाइज 4.2 के कुछ क्वेश्चन किए थे और आज हम आगे के क्वेश्चनों की बात करने वाले हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, मेरे सुपरस्टार बच्चों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जानते हो क्यों? क्योंकि आज से हम शुरू कर रहे हैं इस एक्सरसाइज में लैंग्वेज वाले क्वेश्चनों को करने, ठीक है। आज से हम लैंग्वेज वाले क्वेश्चन करेंगे और आपका इस एक्सरसाइज में सिक्स क्वेश्चन है। बस छोटे-छोटे वीडियो, एक दो वीडियो में भैया काम खत्म हो जाएगा इसका। ओके, तो चलिए हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। फर्स्ट तो हो गया था ना, अब सेकंड में देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है उदाहरण एक में दी गई समस्याओं को हल कीजिए। तो उदाहरण एक की ओर चलते हैं भैया। आ गया भैया उदाहरण एक। उदाहरण एक में क्या है, निम्न स्थितियों को गणितीय रूप में व्यक्त कीजिए। इसमें कितने पार्ट हैं? दो पार्ट हैं। चलिए फर्स्ट पार्ट इसमें कह रहा है जान और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, ठीक है। दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे। चलिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बस आपको समझना है, थोड़ा सा बच्चा दिमागवा खर्च करे पड़े बच्चा आपका, ठीक है। कुछ पावे खातिर कुछ तो करे पड़ता है प्यारे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन है ये सेकंड का फर्स्ट एग्जाम्पल है, लेकिन तो भैया एक्सरसाइज में है इसलिए हम डालेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट। ये देखिए अब इसमें क्या कह रहे हैं, जान और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, ठीक है। तो दो लोग हैं, मान लो मैं जान हूं आप जीवंती हो, हमारे दोनों के पास कुछ कंचे हैं, कुछ मेरे पास और कुछ आपके पास, और दोनों को अगर इकट्ठा कर दिया जाए तो वो 45 कंचे आते हैं काउंट करने पर। इस तरीके से समझो क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो तो होगा क्या, तो देखो पहली लाइन क्या कि कुल कंचे 45 ये दिए हैं, ठीक है। और क्या कह रहा है आगे क्वेश्चन में, दोनों और तो कुछ नहीं है ना, तो क्या करो, अगर इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो किसी एक को मान लो। अब देखो मैंने क्या कहा कि मेरे पास कुछ कंचे हैं, कुछ कंचे आपके पास हैं, अगर दोनों लोगों के कंचों को गिना जाता है तो 45 आता है। अगर मैं कह दूं कि मेरे पास 20 कंचे हैं और पूछ पता अगर हमें करना हो कि आपके पास कितने हैं तो कैसे बताओगे? देखो, हमारे और आपके पास दोनों को के कंचे अगर मिला लो तो वो 45 कंचे हैं, और मैंने कहा कि मेरे पास 20 कंचे हैं, तो आपके पास कितने कंचे हैं? तो कुल कितने? 45, मेरे पास कितने हैं? 20। तो अगर कुल कंचों में से मैं अपने कंचों की संख्या अगर माइनस कर दूं तो देखिए 5, ये 25 बचेगा, इसका मतलब आपके पास 25 कंचे हैं। तो कैसे पता चला कि आपके पास 25 हैं? जब मैंने कहा कि मेरे पास 20 कंचे हैं, किसी एक का पता होना चाहिए, लेकिन क्वेश्चन में तो किसी का भी नहीं कहा है, बस केवल इतना कह दिया है जान और जीवंती के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं। तो आप किसी एक के पास मान लो, चाहे मान लो जॉन के पास कुछ कंचे हैं, चाहे जीवंती के पास, तो हम मानते हैं। पहला काम यही करना है, क्या? माना, माना जॉन के पास कंचों की संख्या बराबर x। अब देखो, जैसे मैंने कहा कि मेरे पास 20 कंचे हैं और आपके पास कितने, तो आपने क्या किया, आप अपने कंचों की संख्या बताने के लिए क्या किए हैं, जो मेरी कंचों की संख्या है उसको टोटल कंचों की संख्या से आपने माइनस किया है। तो अगर जॉन के पास एक्स कंचे हैं और पूछा जाए कि अब जीवंती के पास कितने कंचे हैं, तो कैसे पता चलेगा आपको? तो जो टोटल कंचों की संख्या है उसमें से जॉन के पास जितने कंचे हैं उसको माइनस कर दो, जो बचेगा वो जीवंती के पास होगा कंचों की संख्या। तो बस वही करना है। तब, तब जीवंती के पास कंचों की संख्या बराबर, कैसे पता चलेगी? कुल कितने कंचे हैं? 45, और 45 में से अगर जॉन के कंचों की संख्या को माइनस कर देंगे तो जो बचेगा वो होगा जीवंती की कंचों की संख्या। इतना हो गया। अब आगे देखो, नेक्स्ट लाइन में कह रहा है दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। चलिए कंडीशन क्या है, दोनों लोग पांच पांच कंचे खो देते हैं। चलिए पांच कंचे खोने के बाद, पांच कंचे खोने के बाद जॉन के पास बचे कंचों की संख्या। अब देखो पाँच कंचे जब खो जाएँगे जॉन के, तब अब उनके पास कितने कंचे बचेंगे। देखो प्रारंभ में जॉन के पास हमने कितना माना, एक्स कंचे थे। अब पाँच कंचे अगर खो गए, खोने का मतलब माइनस करना, मैथमेटिक्स में खोने का मतलब क्या होता है, माइनस करना होता है। जैसे मेरे पास दस रुपए थे, पाँच रुपए खो गए, तो कैसे बताओगे, ten minus five equal to five. तो प्रारंभ में कितने कंचे थे जॉन के पास, एक्स कंचे। अब पाँच कंचे अगर खो गए तो कितना बचेगा जॉन के पास, पहले कितने थे, एक्स, अब पाँच कंचे खो गए मतलब माइनस पाँच कर दो, हो गया। ठीक, इसी तरीके से पाँच कंचे खोने के बाद जीवंती के पास बचे कंचों की संख्या देखो कैसे निकलेगी। जीवंती के पास पहले कितने कंचे थे, 45 माइनस यक्स, ठीक। अब पाँच कंचे जीवंती के भी खो गए तो कैसे पता चलेगा आप कितने कंचे बचे, पहले कितने, 45 माइनस यक्स थे प्रारंभ में, अब पाँच कंचे खो गए मतलब माइनस पाँच कर दो इसमें से। अब इसको थोड़ा सा अगर सॉल्व करो तो क्या मिलेगा आपको, अगर इसको थोड़ा सा भी आप अगर सॉल्व करोगे तो आपको तुरंत मिल जाएगा, 45 में से पाँच जाएगा 40 माइनस यक्स, ये हो गया। अब आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है पांच पांच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल कब, जब पांच पांच कंचे दोनों लोगों की खो जाते हैं तब जो संख्या बचती है कंचों की उनका गुणनफल किसके बराबर है, 124 के। तो देखो मतलब x माइनस पाँच, एक्स माइनस पाँच और चालीस माइनस एक्स, चालीस माइनस एक्स ये बराबर है 124 के। अब इसको सॉल्व करिए तो x का 40 में करोगे तो 40x, फिर x का माइनस एक्स से होगा तो माइनस एक्स स्क्वायर, फिर माइनस पाँच का चालीस से करोगे तो पाँच जीरो और चार पंचे बीस, दो सौ, फिर माइनस और माइनस प्लस, पाँच का एक्स में करोगे तो पाँच एक्स बराबर एक सौ चौबीस हो गया। यहाँ तक क्लियर। आगे देखो, अब देखो यहाँ एक्स स्क्वायर जो है आपका ये माइनस में है, तो एक काम करो इस तरफ जो है सबको आप दाएँ साइड ले जाओ, ठीक है, आर एच एस में। तो इधर क्या बचेगा, जीरो, तो इधर मान लो बच गया जीरो, इक्वल टू, ये इक्वल टू। अब इन सबको जब इधर ले जाओगे तो सबका चिन्ह बदल जाएगा, मतलब एक्स स्क्वायर इधर जाएगा तो प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और ये चालीस और पाँच ये पैंतालीस एक्स इधर जुड़ जाएगा, दोनों प्लस प्लस में है, लेकिन जब इधर जाएगा तो ये माइनस पैंतालीस एक्स हो जाएगा, और एक ही आपका प्लस दो सौ उधर जाएगा, जब इधर जाएगा तो भैया प्लस नहीं हो जाएगा, इधर माइनस दो सौ है तो इधर जाएगा तो 200 हो जाएगा, और 124 पहले से ही इधर, तो 200 और 124 कितना? 324 हो जाएगा। कितना हो जाएगा प्यारे, प्लस में 324। ठीक, अब एक देखिए यहाँ पर जीरो इधर है ना, तो, तो कोई बात नहीं, जीरो को चाहे इधर रखो चाहे इक्वल टू करके इधर कर दो, ठीक है, आंसर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला इससे। अब इसको चाहो तो आप सॉल्व कर सकते हो, आंसर भी निकाल सकते हो, ठीक। तो देखो करेंगे क्या, काम वही है कि द्विघात समीकरण को हम कैसे सॉल्व करते हैं, मूल कैसे निकालते हैं उसका। अभी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में मैंने सिखाया है आपको। सबसे पहला काम क्या है कि एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है कॉफिशियंट, उसको लीजिए। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है, और जब कुछ नहीं दिखेगा तो वन होता है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक वन, और अचर पद जिस पद में ना तो यक्स हो ना वाई हो, ठीक, मतलब ए बी सी डी के कोई अक्षर ना दिख रहे हो, साफ साफ ऐसे समझ के रखो। तो 324, इसमें देखो भैया ए बी सी डी के कुछ अक्षर नहीं दिख रहे हैं ना, तो ये अचर पद हो गया आपका, और एक्स स्क्वायर का गुणांक वन, दोनों को आपस में करना है गुणा, तो 324 का एक में करोगे गुणा तो 324 होगा, है ना कि नहीं, होए भैया जरूर होए। तो 324, अब इस 324 को ऐसी दो संख्या में तोड़ना है प्यारे, ऐसी दो संख्या में तोड़ना है इसको कि जो है तो है उनको आपस में प्लस या माइनस करने पर x का गुणांक मिले। X का गुणांक कितना है, 45, उनको जोड़ने घटाने पर 45 मिले और गुणा करने पर फिर से वही संख्या मिल जाए, तो कैसे होगा। देखो अब जोड़ें कि घटाएं, तो अचर पद के सामने देखो प्लस का चिन्ह है कि माइनस का, तो प्लस का मतलब ऐसी दो संख्याएं आपको लेनी है जिन्हें आपस में प्लस करने पर 45 मिले और गुणा करने पर उन्हीं दोनों संख्याओं को गुणा करने पर 324 मिले। तो भैया देखो इसका पता ऐसे लगाते हैं, इसका आप करो गुणनखंड, होगा कैसे, दो से होगा पहले, दो एक कम दो, छंग बारह, दूनी चार, फिर दो अठे सोलह और दो एक कम दो, आठ एक नौ, तीन से जाएगा, तीन दूनी छः, दो इक्कीस, तीन नौ सत्ताईस, तीन तिया नौ और तीन एक कम तीन हो गया। अब दो दूनी चार, चार तीन बारह, और बारह तीन छत्तीस और तीन त्रिका नौ। छत्तीस और नौ अगर हम ऐड करें, छत्तीस और नौ तो नौ और छः पंद्रह और पैंतालीस। मतलब देखो, दो दूनी चार चार तीन बारह बारह तीन छत्तीस छत्तीस और तीन त्रिका नौ। छत्तीस और नौ को अगर आपस में हम ऐड करते हैं तो पैंतालीस आता है। अब अगर इनका गुणा करोगे तो तीन सौ चौबीस ही आएगा। अगर विश्वास ना हो तो करके देख लेना बच्चा। तो अब हमें पता चल गया कि वो संख्याएं कौन-कौन सी हैं, छत्तीस और नौ। बस इसी का सबसे बड़ा भैया खेल होता है एक्स स्क्वायर। अब इस पैंतालीस को हम तोड़ेंगे छत्तीस प्लस नौ में, बाहर एक्स रहेगा प्लस तीन सौ चौबीस। ये कॉन्सेप्ट फर्स्ट क्वेश्चन में ही सिखा दिया है मैंने आपको, चार पाँच पाँच क्वेश्चन थे उसमें। <clears throat> अगर पहली बार भैया देख रहे हो ना इस चैप्टर का वीडियो, तो आप जाइए चैनल पर, वीडियो अपलोड है ऑलरेडी। छत्तीस का एक्स में गुणा करोगे तो छत्तीस एक्स, फिर माइनस का अंदर तो माइनस नौ एक्स प्लस तीन सौ चौबीस बराबर में जीरो। ठीक है, यक्स लो कॉमन प्यारे, तो यक्स हमने लिया कॉमन तो बचा एक्स माइनस छत्तीस माइनस, अब नौ को भैया जब कॉमन करो यहाँ से तो बचेगा क्या, यहाँ बचेगा केवल एक्स, और यहाँ बाहर माइनस कॉमन कर लिए हो तो अंदर प्लस नहीं तो माइनस बचेगा। ठीक, अब नौ नौ त्रिक सत्ताईस और सात पाँच बारह, पाँच बत्तीस और चौवन, नौ छक चौवन, छत्तीस बराबर जीरो। ठीक है, अब देखो दोनों ब्रैकेट सेम आ रहे हैं, मतलब बिल्कुल हम लोग सही रास्ते पर जा रहे हैं। ठीक, अब क्या करो, एक बार इन दोनों ब्रैकेट को कॉमन लो, तो x माइनस छत्तीस को कॉमन जब करोगे तो बचेगा क्या, यहाँ से ये कॉमन हो गया तो बचा यहाँ x, दूसरे ब्रैकेट में लिखो माइनस नौ बराबर में जीरो। ठीक है, अब देखो हो गया अब तो काम। एक बार इस ब्रैकेट के इक्वल में जीरो ले लो, एक बार इस ब्रैकेट के इक्वल में जीरो, तो x माइनस छत्तीस बराबर में जीरो, तो x बराबर छत्तीस। ठीक, अब एक बार इस ब्रैकेट के इक्वल में जीरो लो तो होगा क्या, x माइनस नौ बराबर जीरो, तो x बराबर नौ। अब देखो हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था कि प्रारंभ में उनके पास कंचों की संख्या कितनी थी। तो हमने क्या किया था, जॉन के पास कंचों की संख्या मानी थी x, और x की वैल्यू निकल के आई है छत्तीस और नौ। ठीक है, तो मतलब प्रारंभ में जॉन के पास कितने कंचे थे, या तो छत्तीस कंचे थे या तो नौ कंचे थे। ठीक है, अगर जॉन के पास प्रारंभ में छत्तीस कंचे थे तो जीवंती के पास प्रारंभ में नौ कंचे थे, और अगर प्रारंभ में जॉन के पास नौ कंचे थे तो जीवंती के पास छत्तीस कंचे थे। बस इतना ही करना था इस क्वेश्चन में। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो इसका।
चलिए next question, example number first का सेकंड पार्ट है हमारा, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे। एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौनों खिलौने निर्मित करता है, ठीक है। कोई एक मान लो फैक्ट्री है, वो एक दिन में कुछ खिलौनों का निर्माण करती है। प्रत्येक खिलौने का मूल्य रुपए में पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। देखो भैया, आप चूतिया बनावे कोशिश की ही नहीं आपका, लेकिन आपका चूतिया बना नहीं है बच्चा। देखो अब ये डायरेक्ट नहीं कह सकते रहे भैया कि ये खिलौने का मूल्य इतना है। अब ये इन्होंने घुमा के बता दिया है, आपको कंफ्यूज कर रहे हैं, लेकिन भैया ये नहीं जानते कि भैया आप किससे पढ़ रहे हो। प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन में से, मतलब एक खिलौने का मूल्य जो है वो 55 में से क्या करना है, एक दिन में निर्माण किए गए पचपन में से एक दिन में जितने खिलौने बनते हैं उन खिलौनों की संख्या को माइनस करोगे, जितने बचेंगे उतनी लागत है एक खिलौने की। मतलब एक खिलौने को बनाने में उतने रुपए खर्च होते हैं। ये है कहानी इसकी। इतनी बात क्लियर है। आगे देखो, किसी एक दिन कुल निर्माण लागत 750 थी। एक दिन भैया उस फैक्ट्री में, जो फैक्ट्री थी उसमें कुल जो जितने भी खिलौने बने थे उन सब का खर्चा आया था 750 रुपये, ठीक है। ये इसका मतलब ये हुआ, हम उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे। अब हम ये पता करेंगे कि उस दिन कितने खिलौने निर्माण हुए, कब, जब 750 रुपये कुल लागत लगी थी जितने खिलौने उस दिन बने थे। क्वेश्चन क्लियर है। अब देखो अभी थोड़ा सा डाउट होगा तो अभी भैया वो दूर हो जाएगा। देखो इसमें करना क्या है, हम हम सबसे पहला काम ये करते हैं कि देखो इसमें करना क्या है, उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या। तो मान लो भैया कि उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या यक्स थी। पहला काम यही करो आप, माना उस दिन निर्मित, निर्मित या निर्माण किए गए एक ही बात है, ठीक है। माना उस दिन निर्मित खिलौनों की संख्या बराबर x। अब आगे देखिए, एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है, ठीक। प्रत्येक खिलौने का मूल्य, प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। अब एक खिलौने का मूल्य जो है देखो वो निकालेंगे, प्रत्येक खिलौने की निर्माण लागत, प्रत्येक खिलौने की निर्माण लागत, ठीक है, मूल्य, ठीक है, वही बात है। अब देखो प्रत्येक खिलौने की निर्माण लागत क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि पर, प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। अब एक दिन में निर्मित खिलौनों की संख्या कितनी है, एक्स, ठीक है, और पचपन में से माइनस करेंगे, पचपन में से, पचपन में से एक दिन में, तो पचपन में से भैया एक दिन में निर्मित खिलौनों की संख्या, अब हमने माना है कि एक दिन में निर्मित खिलौनों की संख्या एक्स है, तो पचपन में से एक्स को माइनस करेंगे तो ये किसके बराबर होगा, प्रत्येक खिलौने की निर्माण लागत, मतलब एक खिलौने की निर्माण में इतने रुपए खर्च हो रहे हैं, इसका ये मतलब हुआ। अब आगे देखो, आगे है किसी एक दिन कुल निर्माण लागत सात सौ पचास थी, उस या उस हटाओ, दूसरी लैंग्वेज में लिख दूं कि आपको समझने में भी आसानी रहे। कुल निर्माण लागत कितनी, सात सौ पचास रुपये, ये क्वेश्चन में दे रखा है, ठीक है। अब कुल निर्माण लागत, अगर हम एक दिन की कुल निर्माण लागत अगर निकालना चाहें इस रुपए में तो कैसे निकालेंगे? देखो प्यारे, अगर कोई फैक्ट्री है, ये ये मान लो कोई फैक्ट्री है, ठीक है, यहाँ पर एक दिन में कुछ खिलौने बनते हैं, मान लो एक दिन में बनते हैं पचास खिलौने, कितने, पचास खिलौने, और एक खिलौने का मूल्य है पाँच रुपये, ठीक, पचास खिलौने बनते हैं एक दिन में। ध्यान से समझो, अभी तुरंत क्लियर हो जाएगा, नहीं तो ये पल्ले नहीं पड़ने वाला। एक ये फैक्ट्री है, एक दिन में पचास खिलौने बनते हैं और एक खिलौने का मूल्य है पाँच रुपये। अगर पूछा जाए कि एक दिन में टोटल निर्माण लागत उस फैक्ट्री की कितनी है तो कैसे बताओगे? अब एक दिन में कितने खिलौने बनते हैं, पचास खिलौने, और एक एक खिलौने की निर्माण में पाँच पाँच रुपए खर्चा आ रहा है, तो एक दिन की कुल निर्माण लागत कैसे निकलेगी? Fifty into five, twenty five, two hundred fifty, ये है एक दिन की कुल भैया निर्माण लागत, मतलब एक दिन में कितना खर्चा आ रहा है उस फैक्ट्री का, 250 आ रहा है। अब देखो सेम उसी तरीके से अगर कुल निर्माण लागत हमें निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, तो 750 दे रखी है, लेकिन अगर कुल निर्माण लागत की बात करें तो ये निकाली कैसे जाती है। एक खिलौने को निर्माण करने में जितनी लागत आती है और एक दिन में कुल निर्मित खिलौनों की संख्या का आपस में क्या कर दें, मल्टीप्लाई। तो देखो एक दिन में निर्मित खिलौनों की संख्या कितनी, x, तो x और इसमें हम मल्टीप्लाई कितना कर दें, प्रत्येक खिलौने की लागत, प्रत्येक खिलौने की निर्माण लागत, मतलब एक खिलौने को बनाने में जितने का खर्चा आ रहा हो, तो कितने खर्चा आ रहा है, पचपन माइनस एक्स, पचपन माइनस एक्स, ठीक, ये बराबर है किसके, 750 के। बस काम बन गया। अगर इतना समझ गए तो बस हो गया आगे। अब पचपन का अंदर गुणा करो तो हो जाएगा पचपन एक्स माइनस एक्स का एक्स में एक्स स्क्वायर बराबर में 750। अब इसको इधर ले लो सबको, तो एक्स स्क्वायर जब इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और पचपन एक्स इधर जाएगा तो माइनस पचपन एक्स, और इधर 750 पहले से ही है, प्लस में रहेगा 750। अब इधर क्या बचा, इन सबको हमने इधर भेज दिया तो इधर बचा है आपका जीरो, लेकिन अगर चाहो जीरो इधर लिखो या इधर लिखो कोई दिक्कत नहीं है, आंसर भैया वही आएगा, आंसर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब इसको सॉल्व करने की अगर बात करें तो ये सॉल्व भी आप कर सकते हो। कैसे सॉल्व किया जाता है, एक्स स्क्वायर के गुणांक का गुणा किया जाता है अचर पद से। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ नहीं दिख रहा है, कुछ नहीं तो वन, तो मतलब वन का मल्टीप्लाई करेंगे अचर पद से। अचर पद क्या है इसमें, 750, तो 750 का अगर एक में गुणा करोगे तो कितना होगा, 750 ही होगा ना। तो अब इस 750 को ऐसी दो संख्याओं में हमें तोड़ना है कि जिनको प्लस और माइनस करने पर x का गुणांक मिले। x का गुणांक यहाँ है 55, तो इस 750 को ऐसी दो संख्या में तोड़िए जिनको प्लस माइनस करने पर 55 मिले और आपस में गुणा करने पर फिर से 750 मिल जाए। तो बात आती है कि प्लस करें या माइनस करें, तो अचर पद के सामने देखो प्लस लगा है कि माइनस, प्लस लगा है। तो हमें ऐसी दो संख्याओं को लेनी है जिनको आपस में प्लस करने पर आए 55 और मल्टीप्लाई गुणा करने पर 750। तो भैया इसका सबसे पहला करो गुणनखंड। आगे छोटी छोटी संख्या थी ना तो पहाड़ा से डायरेक्ट काम हो जाता था, हम कहते थे दस पर दस दाम सौ, दस और दस बीस, ऐसे ऐसे हो जाता था ना क्वेश्चन। लेकिन अब संख्या बड़ी है तो इसको गुणनखंड करके सीखो। देखो दो तिया छः एक, अभी हो जाएगा पंद्रह, दो सत्ते चौदह एक और दो पंचे दस, सात पाँच बारह और तीन पंद्रह, दो से जाएगा नहीं तीन से जाएगा भैया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः एक और तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच दो सात और एक आठ, तीन से कटेगा नहीं भैया, पाँच से कटेगा ये, पाँच दूनी दस और दो और भैया हो जाएगा पच्चीस। ठीक है प्यारे, पाँच पच्चीस पच्चीस, क्या हो गया ये सांप बना रहे हो सर, पाँच बना रहे हो, और पाँच एकम पाँच। तो अब देखो ये दो तिया छः, छः पंचे तीस और पाँच पचे पच्चीस, दो तिया छः और छः पंचे तीस और पाँच पचे पच्चीस। अब देखते हैं तीस हो गया, दो तिया छः पंचे तीस और पाँच पचे पच्चीस, तो पाँच और तीन दो पाँच, पचपन। प्लस करने पर तो काम हो रहा है भैया अपना, अगर तीस और पच्चीस को प्लस करें तो पचपन आ रहा है, और पचपन ही तो है एक्स का गुणांक, तो मतलब हो गया काम। गुणा करोगे तो भैया सात सौ पचास ही आएगा, विश्वास ना हो तो करके देख लेना प्यारे। चलिए तो अब हमें संख्या का पता लग गया है भैया, एक्स स्क्वायर माइनस, अब इस पचपन को हम किसमें तोड़ेंगे, तीस प्लस पच्चीस में, तीस प्लस पच्चीस में, बाहर रहेगा यक्स प्लस सात सौ पचास बराबर में जीरो। ठीक है, अब आगे देखो, अब तोड़ना जोड़ना है प्यारे, माइनस का अंदर गुणा करोगे तो माइनस तीस और तीस का एक्स में गुणा तो ये माइनस का अंदर गुणा माइनस पच्चीस यक्स प्लस सात सौ पचास बराबर में जीरो। आगे देखो प्यारे, अब x होगा कॉमन तो x माइनस तीस, यहाँ से किसको कॉमन करोगे, पच्चीस को कॉमन कर लो तो बचेगा क्या, x बाहर माइनस में कॉमन लिए हो तो अंदर ये प्लस नहीं माइनस में बचेगा। ठीक है, अगर बाहर माइनस कॉमन ले रहे हो तो अंदर माइनस बचेगा, मतलब चिन्ह अगर माइनस का रहेगा तो प्लस का हो जाएगा, प्लस का तो माइनस का। अब पच्चीस तिया पचहत्तर और ये जीरो बचेगा, बराबर में जीरो हो गया। अब देखो दोनों ब्रैकेट सेम आ रहे हैं, बिल्कुल सही रास्ते पर जा रहे हैं हम, मतलब इस स्टेप में दोनों ब्रैकेट के अंदर सेम चीज होना चाहिए। अब देखो इस ब्रैकेट को ही कॉमन कर डालो, x माइनस थर्टी हमने कॉमन ले लिया तो बचेगा क्या, वो दूसरे ब्रैकेट में लिख लो x और यहाँ क्या बचेगा minus twenty five equal to zero, बस हो गया। अब एक बार इस ब्रैकेट के इक्वल में जीरो लो तो x minus thirty equal to zero, तो x बराबर थर्टी। अब एक बार इसके इक्वल में zero, x equal to twenty five, अरे यार बात वही है, आएगा वही x minus twenty five equal to zero, तो x बराबर ट्वेंटी फाइव हो गया। हमें क्या करना था, हमें एक दिन, एक दिन क्या मतलब क्वेश्चन में क्या ज्ञात करना था यार, हमें उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करनी है। देखो किसी एक दिन की कंडीशन हमें थोड़ी बहुत दे रखी थी घुमा फिरा की, और हमसे पूछा था कि उस दिन कुल कितने खिलौने बनते हैं, कितने खिलौने निर्मित होते हैं, ये बताना है। तो हम क्या किए थे, हमने माना था उस दिन निर्मित खिलौनों की संख्या यक्स, और एक्स की हमारी वैल्यू आ गई तो मतलब अब क्या कहना चाहोगे आप, आपका कहना क्या है प्यारे? अब देखो, हमने माना था उस दिन निर्मित खिलौनों की संख्या यक्स, और यक्स की दो वैल्यू आ गई, मतलब कि उस दिन निर्मित खिलौनों की संख्या कितनी, या तो तीस या तो पच्चीस, या तीस खिलौने बनते बनते थे या पच्चीस घंटे खिलौने बनते थे प्यारे, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हुआ। ओके, तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, ले लिया। चलिए तो फ्रेंड्स आज का वीडियो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे के क्वेश्चनों को हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ओके, तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो आप लोग को मिलते रहेंगे। ओके, तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में आगे की क्वेश्चनों के साथ। Bye bye, see you.